कैसे हो आप लोग? और उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। IBPS clerk जो आरआरबी का था, अगर उसमें नहीं हुआ और उसमें भी अगर मेन रीज़न आपका Quant है तो घबराना नहीं है। क्यों इतना जल्दी घबराना अगर आपका Quant क्लियर नहीं हुआ जिसके कारण आपका Exam क्वालिफाई नहीं हो पाया, और उसी Quant में अगर थोड़ा सा और अच्छा स्कोर होता तो आपका IBPS clerk जो आरआरबी का है वो क्लियर हो जाता, क्वालिफाई हो जाता, तो आप मेंस के लिए एलिजिबल हो जाते। देखो, एक सिंपल सा बात याद रखना कि अगर Quant सेक्शन में आपका स्कोर नहीं हो रहा है, उसका एक साफ मतलब ये होता है ना कि आपका सिंप्लीफिकेशन, जो कैलकुलेशन है ना पोर्शन, वो मजबूत नहीं है। और तुम लोग अगर इतना जल्दी घबरा जाओगे तो Exam नहीं होगा। ये Exam ना पेशेंस चेक करता है और यही पेशेंस आपका आगे फ्यूचर में जब आप जॉब करोगे ना तो वहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा कि बहुत कुछ आपने अपने Exam के प्रिपरेशन के टाइम पे ही सीख लिया है, राइट। फोकस करना है तुम लोगों को सबसे पहले अपना सिंप्लीफिकेशन, जो कैलकुलेशन पोर्शन है उसको मजबूत करें। कितना जल्दी आप कैलकुलेट करते हो, क्या आपका क्यूब रूट याद है, क्या आपको स्क्वायर रूट याद है, क्या आपको मल्टीप्लिकेशन एटलीस्ट 20 तक पूरा याद है। अगर ये चीज़ क्लियर है तो आपका सिंप्लीफिकेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। और मतलब आपका अगर कैलकुलेशन फास्ट है तो आप percentage, ratio, S I, C I, ages, ठीक है, वेजेस, और इसके साथ टाइम, डिस्टेंस, और सबसे बड़ा जो, अ, इस Quant के सेक्शन में पोर्शन होता है वो है परसेंटेज। अगर आपने परसेंटेज सीख लिया ना तो फिर ये समझो कि हर क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा परसेंटेज से ही। और अगर आपका इस Exam में Quant सेक्शन स्पेशली अगर आपने स्कोर नहीं किया तो माय डियर फ्रेंड्स आपको अपना कैलकुलेशन मजबूत करना होगा और आपको अपने कैलकुलेशन पे वर्क करना होगा। कैलकुलेशन कैसे मजबूत करें? डेली आपको 20 टू 50 कैलकुलेशन बनाना है। रॉन्ग नंबर सीरीज उठा लो, नॉर्मल सिंप्लीफिकेशन कहीं भी दिखता है तो वो उठा लो, कैलकुलेट करो, देखो कितना जल्दी बना सकते हो। और सोचो कि ये माइंड कैलकुलेशन कैसे होगा। पेन पेपर का यूज़ कम करो, माइंड में कैसे कैलकुलेट करें, स्क्वायर रूट क्यूब रूट का कैसे यूटिलाइज करें। और ये चीज़ ना बहुत बहुत यूनिक होता है आपके Exam के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके Exam के लिए कि कैसे अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करना है, तो वो पोर्शन आपका कैलकुलेशन मैक्सिमाइज करा देता है। और ऐसा है कि कैलकुलेशन जो है वो बस आपके Quant सेक्शन को ही नहीं बल्कि रीजनिंग में भी काम आ जाएगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आज के टाइम पे रीजनिंग का कैलकुलेशन बेस्ड होता है कि कैसे आप अपना mind calculation, mind speed increase करें और वही पॉइंट आपके Exam में काम आएगा और आपके Exam में जो Quant का सेक्शन होता है ना उसमें स्कोर कराएगा आपका ज़्यादा से ज़्यादा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि, अ, IBPS RRB के क्लर्क को क्वालिफाई नहीं कर पाए और बहुत परेशान।
कि कैसे आखिर मेरा एक ये Exam क्लियर होगा। तो banking का Exam ना आपके पेशेंस लेवल को चेक करता है, और तुम्हारा अगर पेशेंस लेवल ही अभी अगर यूज़ लूज़ कर देते हो, तुम नेगेटिव स्टेज में चले जाते हो, तो फिर कहाँ से ये क्लियर होगा। पॉजिटिव रहो, कैलकुलेशन जितना ज़्यादा से ज़्यादा होता है उसको यूज़ करो, डेली बेसिस पे 20 टू 50 कैलकुलेशन बनाने का कोशिश करो। जितना ज़्यादा से ज़्यादा होता है स्क्वायर, क्यूब और, अ, मल्टीप्लिकेशन टेबल, इसको दिमाग में रखो। और कैसे ये जो मैंने पॉइंट बताया ना कैलकुलेशन, ये बस एक दिन अगर कर दोगे तो नहीं होगा। डेली बेसिस पे एक घंटा डिवोट कर दो, सुबह शाम दोपहर जब देना है डिवोट कर दो कि एक घंटा ये कैलकुलेशन बनाना है, और देखो एक महीने के अंदर आपका स्पीड आ जाएगा। एक महीने के अंदर जो कैलकुलेशन तुम 40 मिनट में जहां 20 नंबर ला रहे थे, अब वहां पर 40 मिनट में 30 नंबर लाओगे और वही 30 आपका 35 होगा, फिर 40 पहुंचेगा। तो इतना आसान नहीं होता ये सफ़र, थोड़ा सा टफ है, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, और अगर आपने टाइम दिया है तो उसका रिजल्ट भी आपको मिलेगा, और रिजल्ट उन लोगों का मिला जिन्होंने टाइम दिया है। तो बस उसी स्टेज में तुम लोगों को पहुंचना है और अपने Quant में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है, ताकि आपका जो ओवरऑल वेटेज है ना वो इंक्रीज हो जाएगा। और वो इंक्रीज होने का सबसे बड़ा मतलब होता है कि आपका Exam क्वालिफाई हो जाएगा। किसी भी Exam में ले लो, चाहे प्री ले लो या फिर आप मेंस ले लो, इन दोनों में आपका वो क्वालिफाई कराएगा। ठीक है, तो Quant को आपको ऐसे ही फोकस करना है, Quant में ऐसे ही आपको स्कोर इंक्रीज होगा। और ऐसे अगर आपने फॉलो किया एक दो महीने भी, तो देखना आपका जो स्कोर 15, 17, 18 आ रहा था वो स्कोर कैसे 30, 35 तक पहुंचेगा, 40 तक पहुंचेगा। और फिर मेंस में अपना स्कोर देखना कि वो कैसे आपका इंक्रीज कराएगा और क्वालिफाई कराएगा आपको। ये कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद परसेंटेज पे फोकस करना, और परसेंटेज के थ्रू लगभग 70% जो क्वेश्चन होता है ना Exam का वो क्लियर हो जाता है। सबसे अगर फिर अरिथमेटिक सेक्शन में देखोगे, जहाँ पे ज़्यादातर जो स्टूडेंट है, है ना, वो वर्ड्स प्रॉब्लम से ज़्यादा भागता है। ठीक है, अरे वर्ड प्रॉब्लम से भागने का बात नहीं है। देखो अगर परसेंटेज आपने कवर किया है ना तो फिर आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। बोट एंड स्ट्रीम को पकड़ लो, बोट एंड स्ट्रीम आपने कर लिया तो फिर छोटा सा एजेस के प्रॉब्लम को पकड़ लो, एजेस के प्रॉब्लम अगर आपने कर लिए तो एस आई सी आई को पकड़ लो, परसेंटेज बेस्ड जैसा ही होता है, एस आई सी आई आपका कंप्लीट हो गया, रेशियो पकड़ लो। ठीक है, अगर ये सब कुछ हो गया तो थोड़ा सा फोकस कर दो टाइम एंड वर्क पे, थोड़ा सा फोकस कर दो टाइम एंड डिस्टेंस पे, और फिर देखो कि आपका लगभग most of the quant section जो है ना वो कंप्लीट हो जाएगा।
तो यही एक वे है जिसके थ्रू आप अपना Exam में स्कोर अच्छा कर सकते हो और जो नेक्स्ट Exam होगा ना तुम्हारा, वो अपना Exam क्लियर करोगे। अगर ये पेशेंस अगर लूज कर दोगे तो नहीं होगा। और जो नेक्स्ट आपका जो भी Exam हो, चाहे आप banking में हो या एसएससी में या फिर किसी भी स्टेट या पीसीएस लेवल में, आपका देखना ये वर्कआउट आपको करके अगर आगे बढ़ते हो तो हो जाएगा।